दोस्तों नमस्कार, हमारे APA palm analysis चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं भाग्य रेखा पर बनने वाले त्रिकोण के बारे में। जी हाँ, अगर किसी व्यक्ति के हाथ में भाग्य रेखा पर त्रिकोण बने, triangle का निशान बने, तो ये बहुत शुभ होता है। अब ये किस प्रकार के फ़ायदे देने वाला होता है, तो आइए इसके बारे में इस वीडियो में बात करते हैं। तो जैसे ये जो मध्यमा उंगली है, इसके नीचे इस एरिया को कहा जाता है शनि पर्वत। और जब कोई रेखा हाथ के चाहे कहीं से भी आकर इस मध्यमा उंगली के नीचे की तरफ जाए तो वो रेखा भाग्य रेखा होती है। अब अगर किसी व्यक्ति के हाथ में इस भाग्य रेखा के कहीं पर भी triangle का निशान बने, त्रिकोण बन जाए, तो ये व्यक्ति को अचल संपत्ति या तो धन का लाभ देता है। जैसे मनी, प्रॉपर्टी, घर, बंगला, गाड़ी, इस प्रकार के किसी न किसी चीज़ों का फ़ायदा ये व्यक्ति को अवश्य दिलाता है। अब सवाल ये आता है कि इस तरह के चीज़ें व्यक्ति को कब मिल सकता है। इसके लिए आपको ये देखना होगा कि ये triangle भाग्य रेखा की कौन सी जगह पर किस एज में बन रहा है। जैसे अगर किसी व्यक्ति के हाथ में ये भाग्य रेखा पर triangle यहाँ पर बन जाए, हार्ट लाइन के ऊपर, ये जो हार्ट लाइन है इसके ऊपर बने, तो ऐसे व्यक्ति को लगभग 55 से थोड़ा ज़्यादा एज में ये फ़ायदा देने वाला होगा। और अगर ये हार्ट लाइन और माइंड लाइन के बीच में बनता है, जैसे ये हार्ट लाइन और माइंड लाइन है, इसके बीच में triangle बनता है। अब अगर यहाँ पर triangle कुछ इस तरह का भी बन सकता है या फिर इस तरह के भी अगर बने जो माइंड लाइन को टच करके इस तरह के बने, तो भी ये बहुत अच्छा होगा, इसे triangle त्रिकोण माना जाएगा। या ये हार्ट लाइन को जुड़कर इस तरह के बनता है तो भी ये त्रिकोण होगा। इसका जो triangle का एनर्जी है वो रिलीज़ होना चाहिए प्रॉपर तरीके से। अब अगर ये इस तरह के काट दे भाग्य रेखा को तो इसका फ़ायदा थोड़ा कम हो जाएगा। तो triangle का निशान जितना अच्छा होगा ये व्यक्ति के लिए बहुत फ़ायदा देने वाला होगा। तो हार्ट लाइन और माइंड लाइन के बीच में यहाँ पर 42 से लेकर 50 ऐसी एज में ये व्यक्ति को ज़मीन से रिलेटेड प्रॉपर्टी या पैसे, धन दौलत, इस तरह के कुछ ना कुछ चीज़ें व्यक्ति को अवश्य दिलाता है। इसके बाद अगर ये जो माइंड लाइन है इसके नीचे, इसके नीचे जो ये एरिया होता है, इस एरिया को कहा जाता है, ये एरिया होता है राहु की एरिया।
तो अगर माइंड लाइन के बिल्कुल नीचे यहाँ पर त्रिकोण बने, तो सपोज यहाँ पर अगर त्रिकोण का निशान बने तो इसका एज लगभग 28 से लेकर 34 के बीच में ऐसे व्यक्ति को ये बेनिफिट देगा। अब अगर ये थोड़ा और भी ज़्यादा नीचे हो तो ये व्यक्ति को 21 से लेकर 26, 27 के अंदर ये व्यक्ति को बहुत अच्छा फ़ायदा देगा। तो triangle का निशान जितना स्पष्ट होगा, क्लियर होगा और निर्दोष होगा, ये व्यक्ति को ज़्यादा फ़ायदा देने वाला होगा। तो एज एकदम 100% एक्यूरेट बताना संभव नहीं। triangle के हिसाब से जो होता है, जैसे triangle का साइज जितना बड़ा होगा तो ये उस हिसाब से इसका एज काउंट होगा। जैसे अगर मान लेते हैं triangle का साइज़ थोड़ा बड़ा हो गया, तो ये देखिए जैसे 25 से लेकर 28 का जो समय पीरियड होगा, ये समय व्यक्ति को बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने वाला होगा। यानी इस समय व्यक्ति को कुछ भी प्राप्त हो सकता है, धन का प्राप्त हो सकता है या घर बन सकता है, ज़मीन जायदाद, प्रॉपर्टी, इस प्रकार के किसी न किसी चीज़ें का फ़ायदा ऐसे व्यक्ति को होता है। क्योंकि देखिए palmistry में किसी एक रेखा या चिन्हों के आधार पर एग्जैक्ट ये बताना संभव नहीं कि ऐसे व्यक्ति को किस तरह का बेनिफिट मिलेगा। इसके लिए हाथ के कुछ और भी लक्षण देखना होता है। तो मतलब ये व्यक्ति को फ़ायदा ज़रूर देगा। किस तरह का फ़ायदा देगा? तो ये ज़मीन जायदाद, घर बन सकता है या कोई प्रॉपर्टी मिल सकता है या धन का प्राप्ति हो सकता है। इस तरह का किसी न किसी चीज़ों का फ़ायदा ये व्यक्ति को ज़रूर देगा। ये इसके बारे में बताता है। तो इसमें एज का बहुत बड़ा फैक्टर है। तो भाग्य रेखा पर एज कैलकुलेशन के बारे में मेरा एक वीडियो बना हुआ है, अगर चाहे तो उस वीडियो को देख सकते हैं। उसका लिंक मैं आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पर दे दूँगा, चाहे तो उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी बातें भाग्य रेखा पर बनने वाले त्रिकोण के बारे में। एक छोटा सा वीडियो था, पर अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें और अगर हमारे चैनल में नए हैं तो कृपया इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल का जो ऑल का घंटी है उस पर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले नए वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।